कैसे हो विद्यार्थी मित्रों? आप सब मजे में हो ना? तो आज हम हिंदी विशय सीखने वाले हैं, हिंदी विशय में हमने आखिर में जो सांत्वी कविता थी जूला, हो हमने पोनकी थी तो आज नया प्रक्रण जो है, प्रक्रण नमबर आण्ट, चतूर चूहा चतूर चूहा जो है, वो एक कहानी है, क्या है? एक कहानी है इस कहानी के अंदर, इस कहानी में एक बहुत चतूर चूहा है चतूर चूहे कि हमें बात पताई है, एक जो चूहा है वो रास्ते से पसर होता है तब उसे रास्ते में एक कपड़े का टुकड़ा मिलता है उसके पास जाता है, ऐसे ऐसे वो अलग-अलग लोगों से मिलता है, उसकी बात हमें यहाँ पे बताई है, तो हमें क्या-क्या चतुव चुहे ने क्या-क्या किया है, वो हम इस कहानी के अंदर सिखेगे, देखो इस चेत्र के अंदर हमें पहले चुहा चुहे वो दर्जी के प वो रास्ते पर जा रहा था। उसे कपड़े का एक टुकड़ा मिला। वो उसे लेकर आगे बढ़ा। उसने एक दर्जी की दुकान देखी। दर्जी के पर जाकर उसने कहा। चुहा, दर्जी रे दर्जी इस कपड़े की टोपी सी दे। अभेनवन वाज़ो एक उंदर हतो। ते रस्ता पर जई रहा हतो। ते कापड़े एक टुकड़ा मिला। ते ने। और चुहा जो है वो दर्जी से क्या कहता है। दर्जी रे दर्जी इस कपड़े की टोपी सी दे। यानि कि पहले चुहा किसके पास जाता है। तो पहले चुहा दर्जी के पास जाता है। फिर दरजी क्या कहता है दरजी यह कौन बोल रहा है दरजी इधर उदर देखता है कौन बोल रहा है तब चुहा कहता है मैं चुहा चुहा बोल रहा हूं मुझे इसकी एक टोपी सी ही दे तब दरजी क्या कहता है उसे चल रस्तानाप वाना क्याची उठा कर मारूगा तब कछरी में जाऊगा, सिपाही को बुलाऊगा, तुझे खुब पिटवाऊगा और तमासा देखूगा, यसुन दर्शी डर गया, उसने जट पट टोपी सी दी, क्या होता है पहले, चुहे को एक कपड़ा मिलता है रास्ते से, वो कपड़ा उठा कर दर्जी की दुकान पर जात है कि मुझे तोपी सी दे, तब दर्शी उसे क्या कहता है, कि चल अपना रस्तानाप, नहीं तो मैं कैची उठा कर तुझे मारूगा, ऐसा दर्शी चुखे को कहता है, तब चुहा क्या करता है, तु मुझे डरा रहा है, दर्शी उसे कहता है, कि मुझे डरा रहा है, और मैं तो कछरी में जाऊगा, सिपाही को बुलाऊँगा, और तुझे बहुत पिटवाऊँगा, और मैं तमासा देखूँगा, ऐसा चुहा दर्जी को कहता है, इसलिए दर्जी डर जाता है, और जट पर क्या करता है, टोपी सिकर दे देता है, फिर आगे देखते हैं, टोपी पहन कर चुहा आगे बढ़ा, रास्ते में कसीदाकार की दुखान देखी, चुहे को टोपी पर कसीदा कढ़ाने की इच्छा होई, अब क्या होता है, टोपी, चुहा जो है वो टोपी दर्जी से टोपी सिला कर, टोपी पहन कर आगे बढ़ता है, और रास्ते में उसे अब एक कस कसिदा कार की दुखान दिखाई देती है और उसको चुहे को टोपी के उपर कसिदा कढ़ाने की इच्छा होती है इसलिए वो क्या करता है चुहा कसिदा के दुखान की दुखान के पास जाता है भाई मेरी टोपी पर थोड़ा कसिदा काढ़ दे क्या कहता है कसिदा काढ़ द कहते हैं क्या कहते हैं पंता हैं Shopify मैं कुछले दउत्य हैं और कारने कुछ चल चे यह किसे फूर्शत है यहां किसे फूर्षत है अब चुहा जो है वो टोपी पहन कर कसिदाकार की दुकान देखता है इसलिए उससे टोपी के उपर कसिदा कड़ाने की एच्छा होती है इसलिए वो कसिदाकार को क्या कहता है कि मेरी टोपी पर थोड़ा कसिदा कड़ दे और कसिदाकार चुहे की ओर देखता है और उसे धॉमकाता है चल चल यहां किसे पूर्षत यह पेरी टॉपी के ऊपर सिधा कढ़ाने की पिर चुहा क्या कहता है अच्छा तो तू भी मुझे भगा रहा है लेकिन कॅ कजहeurी में में जाओगा सिपाइ को बुलाओगा तुझे खूब पिटवाओगा और तमासा देखूगा क्या कहता है चुहा एक कशिदाकार है कशिदाकार को भी ऐसे ही कहता है क्या कहता है मैं तो कछरी में जाओगा और शिपाही को बुलाओगा फिर तुझे खूब बहुत पिटवाओगा और मैं तमासा दे उसने चुहे को कछेरी में जाने से रोका उससे टोपी लेकर उस पर अच्छा कसिदा कर दिया चुहा तो खुस हो गया अब क्या होता है तो चुहा कहता है कि मैं तो कछेरी में जाऊँगा इसलिए कसिदा कार चुहे वो घपरा जाता है दर जाता है और चुहे को कच्छेरी में जाने से रोक लेता है, और चुहे की टोपी के उपर अच्छा सा कसिदा बनादेता है, और चुहाँ फूस हो जाता है, परबर। तो यहाँ पी हमी शब्द जो दिये है वो शब्द बाद में देखते हैं पहले हम ए पूरी कहाने का अनुवाद देखलेते हैं वेराबर तुसुनों एक उंदर हतो ते रस्तापर जय रयो हतो ते ने कापणमों एक टुकडो मढ जिए तुकडो मढ manufacturing ती आगलवल्द्यो तेने लईने आगलवल्द्यो त्याने एक दर्ची नी दुकान जोई दर्ची पासे जहिने त्याने कहियो उन्दर कहे छे दर्ची रे दर्ची आ कापण मी एक टोपी सिवी आप त्यारे दर्ची सु कहे छे आ कोण बोली रहियो छे त्यार उन्दर सु कहे छे उंदर उंदर बोली रहयो छुँ आनी एक टोपी मने सिवियाँ त्यारे दरजी सुँ कहे छे अरे सिवियाँ त्यारे दरजी सुँ कहे छे चाल रवाना थाई जा नहीं तो कातर उठावी ने तने का मारेश त्यार उंदर सुँ कहे छे अरे तु मने दर आवी रहयाँ छे त्यारे उंदर मिजू सुँ कहे छे उन्टो कचेरी मां जई конфी सिवियाँ आपी दे छे पछी उंदर टोपी पहरी अगर वजे छे। त्यारे रश्ता मतेन एक भरत काम करना निदुपान जुए छे ये। उंदर ने टोपी पर भरत काम करावनी इच्छा थाई छे। एटले उंदर कहे छे भाई मारी टोपी पर थोड़ भरत काम करी आप एम पेला भरत काम करनार ने कहे छे त्यारे भरत काम करनार सुन कहे छे उंदर नी सामे जुए छे पाछी देने धमकावे छे आने सुन कहे छे के चाल रवाना था यह कोने फूर्सत चे आने कोई यह कोनी नेने त्यांती भगडेत भगडतो होई छे त्यारे अंचु आ उंदर सुखे छे एम तो पर मने भगड़ी रही हो छे परन्तु संबड कचेरी मां जोईस सिपाही ने बोलावीस तने खूब मार खवडावीस अने हुँ तमासो जोईस सुखे छे लुट तमासो जोईस तने खूब मार खवडावीस अने आ सामणी ने पेलू भगड काम करनार घपराई जाए छे अने ते उंदरने कचेरी मां जता रोकी ले छे आने तेनी पासे धी टोपी ले छे आने तेना उपद सरस भरत काम करीने आपे छे आने उंदर राजी राजी थाई जाई छे बेराबेर सुन थाई थे उंदर खुबच राजी थाई जाई छे आने टोपी उपड़ेने कसीदो काडिया पेछे भरत काम करिया पेछे एटले बराबे समझन पड़ी बद्धाने होवे आपड़े चुए कहानी ना सब्दार्थ जुगो नाप प्यलो सब्द छे नाप नाप एटले माप बराबर माप कौन ले तो दरजी माप ले ले नै दरजी माप ले कपडांग पछी जटपट जटपट एटले जल्दी जल्दी सिकरो आपड़े कहिए पछी कसीदा आपड़े कड़ा आपड़े गुजराती माँ भरत काम कहिए पच्छे फूर्षत फूर्षत एटले अउकाश दराबर फूर्षत एटले अउकाश आपड़े गुजराती माँशू कई ये नवरास नवरास थाईगे आने नवरास पच्छे कच्छरी एटले अदालत पच्छे आगर सिपाही एटले सोईनेक कैंची एटले अपड़े गुजराती माँश एकातर कई ये ने एकातर कश्री दाकार इटले के सुई धागे से कपड़े पर बेल बुट्टा बनाने वाला बरत काम करनार आपड़े गुजराती माँशू कई ये बराबर तो हवे आपड़े आगर जोईए अप्यास अप्यास नोव प्रश्न एक जोईए उची आवाज में पढ़िये और लिखे तो पहला है जो आदा है उसके अंदर छोट जुड़ा हुआ है बराबर तो हमें ऐसे सब्द पढ़ने हैं और लिखने भी है आपको आपकी कापी में हिंदी की जो कापी है उस कापी में लिखने है स्वच्च, मच्छर, अच्छा और इच्छा यहाँ पे जोड़ा अक्सर है कैसे अक्सर है जोड़ा अक्सर है फिर उ बढ़ाऊ है बुलाऊगा, पिटवाऊगा, जाऊगा फिर बड़ी ई है कडाई, पढाई, बधाई फिर ध्याँ यह छोड़ा अक्सर है तो अयोध्या, ध्यान, श्वाध्याई, ओध्याई फिर व्याँ, व्यशन, व्यापारिट, वायव्य, कर्तव्य व्याबर एजो सब्द है आपको भी घर पे यह सब्द बोलने है हम अगर बोलेगे तो हमें समझ में आएगा कि छोड़ा अकसर कैसे बोले चाते है तो हमें बोलने भी है और फिर वापस हमें उसको लिखने भी है अपनी कॉपी में वेराबर समझ में आ रहा है मैं क्या बता रही हूँ फिर आखे देखते हैं प्रश्ना दो प्रश्ण दो जो है वो सुचना पड़ते हैं पहले तो देखो निचे दिये गए चीत्र का मोखिक वर्णन कीजिए क्या करना है हमें मोखिक वर्णन करना है तो पहले तो चीत्र को ध्यान से देखिए देखो दिखाई दे रहा है देखोई चित्र में क्या दिखाई दे रहा है आपको तो हाई स्कूल लिखा है तो यहाँ पे देखो एक स्कूल का चित्र हमें दिखाई दे रहा है बच्चे जो है वो सब खेल के मेदान में है खेल के मेदान में अलग-अलग जो खेल है वो खेल हमें दिखाई दे रहे हैं कोई क्या कर रहा है फूट बॉल खेल रहा है वॉलीबल खेल रहा है ऐसा हमें दिखाई दे रहा है फिर देखो कितने क्लास है वो देखो तो 9 से 12 पक्षा तक की पढ़ाई होती है घाई स्कूल है याने पता 9 से 12 होगी ना फिर आगे क्या है तो बड़ा सा एक प्रवेस्दवार हमें दिखाई दे रहा है दिखाई दे रहा है हाँ तो यह चीत्र को देखकर हमें वनन करना है मौखिक वनन करना है समिध में आ रहा है मौखिक वाणन तो हम कैसे वाणन करेगे तो पहले लिखेगे कि यह विद्या लई है विद्या लई में अठारव कमरे है जो वर्ग कहते हैं गुजराती मा वर्ग खंड वो अठारव कमरे है यहां से आओं यहाँ 9-12 कख्षा तक की पढ़ाई होती है विद्यालई के आगे खेल का बड़ा मेदान है मेदान में एक और लड़के जो है फूट बॉल खेल रहे है दूसरी और लड़के बॉली बॉल खेल रहे है फिर दूसरा क्या दिखाई दे रहा है तो विद्यालई का एक बड़ा प्रवेश्वार हमें दिखाई दे रहा है यह बहुत सुन्दर विद्यालई है ऐसे आपको जो दिखाई दे रहा है वैसे आप मोखिक वाणन कर सकते हो समझ में आ रहा है तो इस तरह आपको मोखिक वाणन करके आपकी जो कापी है फिंदे की कापी है वो हिंदे की कापी में आपको ये मौकिक वंडन भी लिखना है बराबर तो यहां पे जो हमने देखा प्रस्ण 2 तो प्रस्ण 2 हम यहां पे पूर्ण करते हैं और प्रश्ण 3 के साथ हम नेक्ष्ट विडियो में फीर मिलेगे